Rajasthan की धर्मनगरी किशनगढ़ में आयोजित हो रहा भव्य पंचकल्याणक महोत्सव 27 जनवरी को समस्त मांगलिक गतिविधियों के साथ संपन्न हुआ। आचार्य श्री वर्धमान सागर जी महाराज सत्संग के पावन सानिध्य में भक्तों ने प्रभु भक्ति का आनंद उठाते हुए महोत्सव में सहभागिता की। 27 जनवरी को वात्सल्य वारिधि आचार्य श्री वर्धमान सागर जी महाराज सत्संग के सानिध्य में श्रीमद जिनेन्द्र पंचकल्याणक प्रतिष्ठा महोत्सव का समापन भक्तिभाव के साथ हुआ। अंतिम दिन भक्त प्रभु के मोक्ष कल्याण गतिविधियों के साक्षी बने।
कभी नहीं जकड़ा तू भी इस मन में।
इस पावन दिन पर भक्तों ने प्रभु को निर्वाण प्राप्त करने के दृश्यों को देखा। कठोर तपस्या के बाद प्रभु का शरीर अग्नि की लौ में परिवर्तित हो गया। इस दौरान सभी भक्तों ने स्वकल्याण की भावना भाई।
सिद्ध शिला के अग्रभाग में जाकर विराजमान हो रहे हैं।
सभी लाइट चालू कर दे, पूरे पंडाल की लाइट चालू कर दे।
मोक्ष कल्याण की मांगलिक गतिविधियों के बाद आचार्य श्री गुरुवर ने मोक्ष पर्याय के संबंध में विस्तार से बताया।
अभी आप सभी लोग एक जीव जो अनादिकाल से संसार में परिभ्रमण कर रहा है और संसार परिभ्रमण करते हुए वह किस प्रकार से अंतिम मोक्ष स्थान को प्राप्त होता है, ऐसे पारिभाषिक शब्द भी इस वर्णन में आए जिनका नाम कभी आपने सुना भी नहीं और उस पर कभी चिंतन मनन करने का अवसर भी नहीं मिला।
आचार्य श्री गुरुवर के मंगल प्रवचनों के बाद भक्तों ने मोक्ष मार्ग पर बढ़े तीर्थंकर प्रभु के अंतिम संस्कार करते हुए उनके नख शिख को अग्नि में विसर्जित किया।
ना वतती हूँ जग भू।
मैं बंदो जिन देव को कर अति निर्मल भाव।
मोक्ष कल्याण की विभिन्न मांगलिक गतिविधियों के बाद आयोजन स्थल पर श्राविकाओं ने सांस्कृतिक प्रस्तुति के माध्यम से गुरु भक्ति व्यक्त की।
करनहार हम किए जा रहे, झलक तुम्हारी ओ प्यारे भगवन।
कार्यक्रम में आगे महिला रत्न श्रीमती सुशीला पाटनी जी सहित सभी महिला मंडल ने प्रभु के समक्ष निर्वाण लाडू की भावना भाते हुए श्रीफल के अर्घ अर्पित किए।
ओम ह्रीं 1008 श्री चंद्रप्रभा भगवान, 1000 श्री शांतिनाथ भगवान मोक्ष पधारे सम्मेत शिखर से, जिनके चरण हमारा मन से वचन से काय से भगवान नमोस्तो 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 नमोस्तो। अर्घ्यम निर्पाम ते।
स्वाहा।
समारोह में आगे इचल करंजी से आई सौभाग्यशाली श्राविका ने महोत्सव की छवि को कविता के माध्यम से प्रस्तुत किया।
नहीं मिल सकता किसी के पास, नहीं मिल सकता। किशनगढ़ के लोगों सा, किशनगढ़ के लोगों सा उल्लास नहीं मिल सकता किसी के पास, नहीं मिल सकता किसी के पास, नहीं मिल सकता।
समारोह में आगे पुण्यशाली भक्तों को आचार्य श्री का पाद प्रक्षालन कर श्रीफल भेंट करने का सौभाग्य मिला, जिसके बाद माननीय अतिथियों और सहयोगियों को प्रशस्ति पत्र और स्मृति चिन्ह भेंट कर सम्मानित किया। Jain Focus के लिए किशनगढ़ राजस्थान से ब्यूरो रिपोर्ट।